है थे लो इस आयदो देखिए मैप ट्रैक्टिस सेट चार इससे पीछ थी प्रैक्टिस सेट देख चुके हैं और आज देखने वाले वा हमारे चौथी प्रैक्टिस सेट होगी जिन लोगों भी नहीं देखा तो डिस्क्रप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा आप लोग देख लीजिएगा तो सारे टॉपिक हमारी कंप्लीट हो चुके हैं मातर एक टॉपिक छुटा है जो है हमारा आकडो का प्रस्तूती करण और निरूपन इस तो आए स्टार्ट के तो अपनी वीडियो और देखते हैं प्रश्णों को पहला प्रश्ण लिया है देखे एक बात में यह बता दूं कि हाँ पर जो भी प्रश्ण है वो कहीं न कहीं किसी न किसी बुकलेट से ही उठाए गया है तो हम पहला प्रश्ण देखते हैं तीन लेकिन अनुपात समानुपात का अगर हम देखे तो आपके में स्लैवस की रूप में नहीं दिया है तो ऐसे सवाल भी आएंगे तो इससे सवाल को सौल करना भी आपके लिए जरूरी है तो देखे इस तरह के सवाल को सौल कैसे करेंगे हमको यह तो पता है कि ओसत कैसे निक तो आप डिरेक्ली यहां पे पैटर्न से अच्छा कि आप इस तरह से करिए तो जितना उसर दिया है जितने से भाग दिया था हमने उतने का ही अब इसमें गुड़ा कर देंगे तो हमें हमें मूल संख्या मिल जाएगी और लड़कों की तो 35 हमने तीन का ही भाग दिया होगा तो यहां पे हम तीन का बुड़ा कर देते हैं तो 35 करेंगे तो आजाएगा हमारा 105 एक सो पांच क्या है तीनों लड़कों की उम्र है जो एड की गई है अब कहें राएकिन की ओसत तो यह है यह तो टोटल आ गया लेकिन अब हमको ओसत निकाला और उस ओसत में भी सबसे छो एक इकाई के बदले आ रहा है साथ वर्स तो आप पूछ रहा है सबसे छोटा तो सबसे छोटा कौन होगा जिसकी एज तीन वर्स हो संबंध की रूप में जिसे तीन दिखा रहा है तो तीन करने के साथ गुड़ित्ते तीन कर देंगे साथ तेनिया हो गया 21 यहां कि जो सब च्पसे छोटा बच्चा होगा वह कितने इच का है वह 21 वर्स का है लेकिन अगर सकसे बड़े का पूछ देता तो आप साथ में साथ तो सात सी गुड़ा कर देते हैं आपका आंसर मिल जाता तो यहां आपकाा आंसर हो गया 21 कौन सा ओप्शन मैच कर रहा है तो आपका ए अगला प्रश्ण है कि 10 सेंटीमीटर कोल वाले घं से 2 सेंटीमीटर को और कितने घं काटे जा सकते हैं, ये घंगना वाले टॉपिक से आपका आ गया, देखे इस तरह के प्रश्णों का जो सूत्र था वो था बड़े घं का, बड़े घं का आयतन, बटे में छोटे घं का आयत कैसे निकले गा, क्या है भुजा का, सब्सक्राय क्या है! यहां पर दो गुडिते दो करेंगे कार देते हैं तो तो करेंगे हैं कियों का अध्या यहां कार यानि कि अगर 10 cm कोर वाला जो घं है अगर उसे हम 2-2 cm के कोर वाले घं के रूप में काटना चाहे तो हमें कितने घं मिलेंगे 125 घं मिलेंगे तो आंसर कौन सा आपका मैच कर रहा है देखिए C आंसर मैच कर रहा है तो option C आपका यहाँ पे सही हो गया 1000 मीटर ठीक है 1000 मीटर और एक मीटर बराबर क्या होता है 100 cm तो हम से पूछा क्या है एक किलो मीटर में पूछा है तो एक गुड़िते अगर हम सौ का गुड़ा करें मीटर बनाने में एक हजार का गुड़ा कर दिया किलो मीटर एक ही है इसलिए हमने यहां पर एक रखा अब सेंटी मीटर में बनाना है तो एक मीटर बराबर सो सेंटी मीटर तो यहां पर भी हम स 3,4,5 यह हमारा आंसर हो गया अब आंसर में देखिए यहां पर सारे में 0 दिया बड़ा कंफ्यूजन होगा अंकों को एक दम गिनना है यह देखे एक दो इक आई दाही मत कीजी कोई जरूरत नहीं है बस यह देखिए कि एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, जीरो हैं तो आप इधर से गिनना स्टार्ट करेंगे यहां तो तीन है यहां पे पांच है एक, दो, तीन, चार, पांच यहां है तो आपका ऑप्शन भी ही सही आगे देखनी को जरूरत नहीं है लेकिन देख लिए यहां पे तो आपके चार है और यहां पर दे दिए हैं इसलिए गलत हो गया कौंसा option सही है आपका बी option सही है अब अगला प्रशण देख लेते हैं ये प्रश्न है और ये प्रशन तो भी है पीछले UPTT में आया हुआ प्रशन है यदि पी का पी prdisat 36 हो तो पी बराबर होगा फ्रतिसत निकालने का फॉर्मूला क्या है पी हमारी क्या है संख्या है तो पी बटे में क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा और पी प्रतिसत तो जितने प्रतिसत का पूछता है उतने का हम गुड़ा करते हैं तो कितने प्रतिसत का पूछ रहा है पी प्रतिसत का और आया क्या है 36 आ भी गया है तो यह आ पी स्क्वाइर बराबर आगे आपका 3600 लेकिन पूछा है आप से पी और हमें मिला है पी स्क्वाइर तो यह कहां चला जाएगा यह है रूट में चला जाएगा रूट को तोड़ेंगे तो क्या है Eleganisad entails और से और से जाएगा करें सक्वा से साथ आपके option में C है तो option C आपका यहाँ पे सही है ठीक है सवाल इजी रहेंगे बस थोड़ा सदे की घुमाया जाएगा आप उस घुमने पर अगर अमल कर लेंगे तो आप हर तरह के चक्की को चला लेंगे अगला प्रिश्ण देखिए अगला प्रिश्ण है एक दसम्रव द साथ दिया है रिखे दस्मलों के बाद जो संख्याय होती है वो फुन नइ फूर आपूर जो दसम्रव के इधर से ऐसांख्याय होती वह इसको हम इस रूप में भी एक प्लस दो साथ बटे में बार का निशान है इसलिए दोनों संख्याओं के नीचे हमारा नौनों आ जाएगा अब हम इसको सॉल्व करेंगे यह हमारा प्रश्न बना यह हमारा प्रश्न बन गया तो 59 एक कम निन्यावन और इस निन्यावन में ज़र्म सताही जोड़ेंगे त तो 9 से कटेगा तो हम 3 से कारते के ऊपर की इसंख्याओं को लग रहाएं कि 3 कट जाएगा तो कारते हैं तो यहां कटेंगे तो आए गांगा तीन और तीन यहां काटेंगे में 11 यह आपका option सही है देखिए ब्रह्म में कैसे डाला जाता है एक दम सटिक option यहाँ पर भी दिया आप confused दो जाते हैं लोग कभी कभी कि 11 कहीं उपर तो नहीं है लेकिन आप अपने सवाल पर ही अमल कीजिएगा और उसी संख्याओं का योग है नौ है तो हमने देखा कि सबका योग नौ हो रहा है अगर यहां से किसी का भी योग नौ होता तो आपका option यहीं से कट जाता अगला process क्या है कि उस संख्या में अगर हम 27 जोड़ दे तो हमें उसी संख्या का क्रम उल्टा हुआ क्रम मिल जाएगा जिसक फैर लगा करें देखते हैं अब देखे यह यहां पर इसको छोड़ देते हम यहां अब 27 जोड़ देते इसी संख्या में और कुछ नहीं करना क्योंकि उससे अगर 27 जोड़ देते हैं तो हमारा 27 जोड़ेंगा हमारा 2018 प्रसी यह क्रम नहीं उख्चा जोड़ाते चौह सद्रसूंद आरं नहीं नहीं बंता मे सट्रस्ंद करसोąćे सबूंद अधें यहीं बंच काट देख च्छे और साथ तेरे तेरे का तीन हो गया तीन दो पांच एक छे देखे देखे तिस का क्रम उल्टा हुआ दिखा रहा है कि छे जो पीछे था अब आगे आगया तीन जो आगे था वह पीछे चला गया तो यह आप्शन कौन सा सही हुआ अपका डी कुछ प्रश्ण ऐसे होते जिने ऑप्शन के थ्रू लगाएं तो जल्दी हो जाएंगे इसमें दिखे आप फॉर्मूले जैसी बात को दिमाग में लगाएंगे तो बहुत वक्त लगेगा तो प्रश्णों को जितना अभ्यास करेंगे वह आपके कहीं न कहीं दिमाग में सैट हो जाएंगे और कोई ट अब इसी तरह से अभ्यास कार होता रहेगा और आकडो का प्रस्तूती कर और नीरूपर यह तोपिक भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा फिलहाल के लिए के वाल इतना अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार